Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Weather and Climate के बारे में। जी हाँ, सेम यही टॉपिक आप नाइन्थ क्लास में भी पढ़ोगे, सेम यही टॉपिक आप इलेवेंथ में भी पढ़ोगे। तो ध्यान रखो मेरी बात को कि ऐसा पढ़ लो कि जीवन भर याद रह जाए वो, ठीक। अब सबसे पहले ये दोनों शब्द हम इंटरचेंजेबली यूज जरूर कर लेते हैं कि हाँ Weather आज बहुत अच्छा है यार, आज का Climate बहुत खराब है, ऐसा बोल देते हैं हम, ठीक है। लेकिन इसके बीच में डिफरेंस है। अब आपके मन में सवाल आया होगा, ठीक है, the first question which comes in your mind वो क्या है कि what is the difference, difference क्या है, चलो दोनों में बताओ। तो हमें वही समझना है इस वीडियो लेक्चर में, हम यही समझेंगे कि Weather और Climate के बीच में क्या डिफरेंस है, फिर उसके जो अलग-अलग कंपोनेंट्स हैं, ठीक है, टेम्परेचर, मॉइस्चर, ये सारी चीजें जो है तो वो चैप्टर का आगे वाला पार्ट है, उन्हें हम स्पेसिफिक वीडियो लेक्चर्स में पढ़ते चलेंगे, ठीक। इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको Weather और Climate के बीच का डिफरेंस समझाता हूं, ठीक है। देखो क्या है, तो Weather जो होता है, Weather क्या होता है, Weather is hour to hour day to day condition of the atmosphere. मतलब हर घंटे पे जो चीजें बदल रही है, ठीक है, हर घंटे पे या फिर डे टू डे। जैसे हम आज क्या बोलते हैं कि आज आप बाहर निकलो बहुत तेज धूप है, तो आप क्या बोलोगे कि यार आज Weather बहुत क्या बोलते हैं हार्श Weather है, सनलाइट बहुत ज्यादा आ रही है, तो आज का Weather अच्छा नहीं है। कल आप बाहर निकलोगे, ठीक है, तैयार होके बढ़िया चश्मा वश्मा लगा के, और क्या बोलोगे आज का Weather कितना अच्छा है, मतलब बढ़िया बादल से छाए हुए हैं थोड़ा सा, ठीक है, ठंडी हवाएं चल रही है, तो अब आप क्या बोलोगे कि आज का Weather तो बहुत प्लीजेंट है। आगे समझ में, तो जो डे टू डे फिनोमिना होता है, ठीक है, डे टू डे या आवर टू आवर, सुबह कुछ रहता है शाम में कुछ हो जाता है Weather, तो वो क्या करता है जो बहुत सडनली चेंज होता है, जो आप डेली जिसमें क्या चेंजेस ऑब्जर्व करते हो वो चीज Weather कहलाती है। तो Weather is hour to hour day to day condition of the atmosphere. जो आपके एटमॉस्फेयर में जो हर घंटे के हर दिन के जो अलग-अलग कंडीशंस रहते हैं, एटमॉस्फेरिक कंडीशंस, उन्हें Weather कहेंगे, ठीक है। वहीं पे अगर आप देखो, वहीं पे क्या देखो, Climate को अगर देखो तो Climate अलग चीज हो जाती है। Climate, the average weather condition of a place for a longer period of time represents the climate. देखो क्या होता है, अब जैसे आप मान लो एक डेजर्ट में है, तो डेजर्ट में ये आपको तय है कि डेजर्ट में Weather हमेशा कैसा रहेगा, आ, क्या कह सकते हैं कि हार्श रहेगा, ब्राइट सनशाइन रहेगी, आपको गर्मी लगेगी ही लगेगी, वहाँ ऐसा Weather रहेगा। तो अब ये जरूर है कि कभी कम गर्मी रहेगी, कभी ज्यादा गर्मी रहेगी, लेकिन जो वहाँ का एवरेज Weather कंडीशंस है, ठीक है, जो किसी भी जगह की क्या है एवरेज Weather कंडीशंस है, वो Weather कंडीशन उस जगह के Climate को बना देती है। एग्जाम्पल देंगे, सारी चीजें समझ में आ जाएगी। जैसे क्या होता है हॉट और ह्यूमिड Weather, तो किसी दिन हॉट ह्यूमिड हो सकता है, किसी दिन प्लीजेंट ब्रीजी Weather, हवाएँ चल रही है सारा, तो ये हर दिन बदल सकता है, ठीक है, ये डिपेंड करता है Weather के ऊपर। लेकिन Climate जो है, तो जैसे climatic conditions in Sahara, Sahara desert जो मैंने बोला, आगे पूरा चैप्टर पढ़ेंगे इस पे, लेकिन अभी समझो, तो सहारा डेजर्ट जो है तो वहाँ का क्लाइमेटिक कंडीशन कैसा है कि वहाँ पे ब्रीज भी चल सकती है और, अ, मतलब ब्रीज भी चल सकती है, हॉट ह्यूमिड बहुत ज्यादा भी हो सकता है। बाकी नॉर्मली वहां पे गर्मी ही रहना है, तो वो सहारा का क्लाइमेटिक कंडीशन हो गया। मतलब जिस तरह का आप कह सकते हो कि पूरा जोन वहां पे आप देखते हो जो नॉर्मल है वहां पे, जिस जो उसका कैरेक्टरिस्टिक हो गया वो बन जाती है क्लाइमेटिक कंडीशंस। ठीक है, अगली चीज क्या है, क्लाइमेटिक कंडीशन इज अंटार्कटिका। तो अंटार्कटिका की क्लाइमेटिक कंडीशन और सहारा की क्लाइमेटिक कंडीशन में जमीन आसमान का फर्क है। यहां हमेशा कोल्ड रहेगा, ठीक है, सब कुछ फ्रीज रहेगा, बर्फ जमी रहेगी, और यहां क्या है कि आप जल जाओगे, गर्मी रहेगी, वो सारी दिक्कतें होगी। तो Climate एक अलग चीज हो गई जो क्या है, weather conditions over a prolonged period of time, एक लंबे समय तक जैसा Weather वहां रहता है वो उस जगह का Climate बनाएगा। और यहां ये Weather जो है तो ये क्या है, डेली चेंज होता है, घंटे पे चेंज हो जाता है। ठीक है, ये हो गया। अब वही मैंने चीज आपको बताई, जैसे हॉट एंड ह्यूमिड Weather, तो ये Weather का पार्ट हो गया कि किसी दिन गर्मी है, किसी दिन ब्रीज चल रही है, तो ये प्लेजेंट उसका हो गया। वहीं पे अगर आप Climate देखोगे तो सहारा की, अ, सहारा का नाम सुनते से ही आपको इस तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन ध्यान आता है। अंटार्कटिक का नाम, अंटार्कटिका का नाम सुनते से आपको इस तरह का, अ, क्लाइमेटिक कंडीशन ध्यान आता है। अब ये सब डाइव लगाने के लिए तैयार है, देखो उसने देख लिया कि हाँ भैया मुझे भी कूदना है, वो डर गया। क्लियर है? तो अंटार्कटिका का और सहारा का ये जो कह सकते हैं कि एक एवरेज Weather कंडीशन है वो वहां का Climate बनाती है। तो Climate और Weather समझ में आया दोनों चीजें, ठीक है। सिंपल सी चीज है कि एक सब पार्ट है और एक उसका पूरा का पूरा क्या है, एक बोलते हैं कि ये क्या है, ये अगर एक स्टूडेंट है तो ये पूरी की पूरी क्या है, क्लास है। ठीक है, सिंपल। आई होप किसी प्रकार का कोई डाउट नहीं है। अब आगे हम क्या पढ़ने वाले हैं वो बता देता हूं। तो ये Weather और Climate जो है तो ये बहुत सारे फैक्टर से इन्फ्लुएंस होते हैं, जैसे टेम्परेचर होता है, मॉइस्चर होता है, विंड होता है। ठीक है, तो अब उन हर चीज को हम क्या करने वाले हैं, वन बाय वन जैसे आपकी बुक में दिए वैसे पढ़ने वाले हैं। क्लियर? आई होप यहां तक चीजें क्लियर हैं। किसी प्रकार का कोई डाउट हो तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.